Hello friends, welcome to my channel. This is me Soumya and today we will discuss about life cycle of malaria parasites or etiology of malaria. So firstly we will understand about malaria. तो malaria क्या होता है? Malaria एक डिजीज़ है जो सबसे ज़्यादा स्प्रेड होता है, लाइफ थ्रेटनिंग होता है और किस वजह से होता है? mosquito के काटने पे, मीन्स मच्छरों के काटने से जो है malaria फैलता है। That is caused by the Plasmodium parasites. Plasmodium parasites क्या है? एक प्रोटोजोआ का पार्ट है और Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax, Plasmodium malariae, Plasmodium ovale, तो इसके वजह से जो है malaria फैलता है। तो मेन रीज़न क्या होता है, जो इसका मेन रीज़न होता है जिसकी वजह से malaria फैलता है, Female Anopheles mosquito, जिसे हम इन्फेक्टेड mosquito भी बोलते हैं। और जब malaria हो जाता है उस कंडीशन पे जो है कौन-कौन से सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि फीवर, सिवरिंग मतलब कपकपी होना, जॉइंट पेन, हेडेक होता है, वॉमिटिंग होती है। तो जब mosquito जो है किसी humans को काट लेता है, बाइट कर लेता है, उस कंडीशन पे कम से कम सात से नौ दिन बाद जो है ये सारे सिम्टम्स जो है दिखने लगते हैं। तो जब Female Anopheles mosquito जो होती है, जो कि मेन रीज़न है किसी भी malaria के कॉज होने का, तो ये किस तरीके से इन्फेक्टेड करता है? तो जो Female Anopheles जो mosquito होती है, जब किसी human या किसी पर्सन को काट लेती है तो उस कंडीशन पे जो है वो एक सलाइवा निकालता है। सलाइवा जो कि जिसे हम लार बोलते हैं, और वो हर बॉडी में होता है। तो जब वो काट लेती है तो वो अपना सलाइवा जो है human बॉडी के अंदर इंसर्ट कर देती है। सपोज़ ये जो है Female Anopheles mosquito है, जो कि देखने में तो नहीं लग रहा है, लेकिन पढ़ने के लिए, समझने के लिए हम लोग मान लेते हैं कि ये एक Female Anopheles mosquito है। और जब ये human बॉडी के अंदर उसको बाइट करता है, काटता है, तो उस कंडीशन पे क्या करेगा, अपना सलाइवा जो है वो इंसर्ट करता है बॉडी में। तो जब सलाइवा जब इंसर्ट करता है बॉडी में, तो उस कंडीशन पे क्या होगा कि जो Plasmodium parasites थे वो भी जो है बॉडी के अंदर आ जाते हैं। और ये जो छोटे-छोटे पार्ट में होते हैं इसे हम बोलते हैं स्पोरोजोइट। ये स्पोरोजोइट जो है वो सीधा कहाँ चला जाता है, ब्लड से होते हुए लीवर में चला जाता है। तो लीवर में चला जाता है, यहाँ पे इसका ग्रोथ होगा, ठीक है। ग्रोथ होने के बाद से ये यहाँ पे फिर ब्लड में वापस जाएगा। तो इस तरीके से ये पूरी साइकिल चलती रहती है। फिर उसके बाद से जब human को कोई और अनदर mosquito जब बाइट करेगा, काटेगा, मीन्स जो Female Anopheles mosquito है उसके अलावा जब कोई जो है बाइट करेगा human बॉडी में, तो उस कंडीशन पे क्या होगा, जो human बॉडी के अंदर जो पहले से Plasmodium parasites थे वो जो है अनदर mosquito में चले जाएंगे। यानी कि जब वो उसका खून पीता है तो उस कंडीशन पे क्या होगा कि वो parasites जो है वो उस पे चले जाएंगे, अनदर mosquito में चला जाएगा, उसको हम बोलते हैं इन्फेक्टेड mosquito.
तो यहाँ पे हम देखते हैं कि किस तरीके से वर्क करता है। तो यहाँ पे जब लीवर के अंदर जो है स्पोरोजोइट्स आ जाते हैं, फिर यहाँ पे प्रेजेंट होता है मेरोजोम्स और हाइनोजोइट। ये दोनों जो है मिल के क्या करते हैं, उसका ग्रोथ करते हैं, उसको डिवाइड करते हैं। फिर उसके बाद से जो मेरोजोम्स होते हैं वो रैप्चर हो जाएगा। रैप्चर होने के बाद से मेरोजोइट जो है रिलीज हो जाता है। इसको बोलते हैं हम एक्सो एरिथ्रोसाइटिक साइकिल, जो कि लीवर के अंदर चलता है। जब लीवर में जो है जब रिलीज हो जाएगा मेरोजोइट, तो मेरोजोइट फिर कहाँ जाएगा, ब्लड में। तो ब्लड में जब जाता है वो जो Plasmodium parasite भी जो है जब रिलीज़ हो गई मेरोजोइट के फॉर्म में, फिर उसके बाद से इन्फेक्टेड आरबीसी जो कि ब्लड के अंदर प्रेजेंट होता है वहाँ पे जो है ये क्या करेगा, एक रिंग का फॉर्म करेगा, ट्रोपोजॉइड बनाएगा। फिर उसके बाद से साइजोइंट, मैच्योर साइजोइंट बनाते हैं। फिर उसके बाद से क्या होता है कि ये जो साइजोइंट है मैच्योर, ये वापस फिर ब्लड में चले जाते हैं, फिर रिंग बनाते हैं, फिर ट्रोपोजॉइड। तो इस तरीके से ए सेक्सुअल स्टेज चलता रहता है। ए सेक्सुअल को हम एरिथ्रोसाइट साइकिल भी बोलते हैं। फिर उसके बाद से जो साइजोइंट होते हैं रैप्चर हो जाते हैं। रैप्चर होने के बाद से जो मेरोजोइट है वो मेरोजोइट जो है वो गैमेट जो बन रहा था वो रैप्चर होने के बाद से क्या होगा, रिलीज हो जाएगा। रिलीज होने के बाद से stage one, stage two, stage three, stage four, stage five में जो है मैच्योर मेल और मैच्योर फीमेल जो है गैमेट बना देता है। जो मैच्योर, मैच्योर जो है मेजोजॉइड जो है रिलीज़ हो जाता है। रिलीज़ होने के बाद से जो है इसी को हम बोलते हैं सेक्सुअल स्टेज। तो इसी तरीके से ब्लड में जो है ये साइकिल पूरी की पूरी चलती रहती है और ये जो Plasmodium पैरासाइट्स है वो डेवलप होते रहते हैं। देन उसके बाद से क्या होगा, जब अनदर कोई जो मॉस्किटो है जब इसको बाइट करेगी ह्यूमन को, यानी कि जो Female Anopheles के अलावा कोई जो mosquito है जब human को बाइट करेगी तो उस कंडीशन पे क्या होगा, जो यहाँ पे मेल फीमेल जो गैमेट्स बने हुए थे वो गैमेट जो है वो यहाँ इसके बॉडी में चले जाएंगे। बॉडी में जाने के बाद से इसमें क्या होगा, माइक्रो गैमेटोसाइट्स मेल बनेगा और माइक्रो गैमेट फीमेल बनेगा। तो ये दोनों जब पेनिट्रेट करते हैं, पेनिट्रेट होने के बाद से क्या बनेगा, जाइगोट बन जाएगा। और जाइगोट बनने के बाद से ऊकाइनेटिक बनेगा। ऊकाइनेटिक के बाद से ऊसाइट्स हो जाएंगे, डिवाइड होगा। फिर मिडगट में क्या होगा, ऊसाइट्स रप्चर जो हो जाते हैं, यानी कि जो अनदर जो mosquito है वो भी इन्फेक्टेड हो जाएगी। इन्फेक्टेड होने के बाद से उसके बॉडी में जो है Plasmodium पैरासाइट्स आ जाएंगे। देन उसके बाद से क्या होगा कि जब वो अनदर किसी human को काटेगा तो काटने के बाद से क्या होगा, उसके अंदर भी जो है वो बॉडी में चला जाएगा, यानी कि वो सलाइवा के थ्रू जो है उसके बॉडी में भी Plasmodium पैरासाइट्स चल जाए। तो इस तरीके से ये पूरी साइकिल जो है चलती रहती है। यानी कि जब एक बार Female Anopheles जो है जब बाइट करती है human बॉडी में तो जो है सलाइवा के थ्रू जो है Plasmodium parasite चला जा रहा था। फिर उसके बाद से क्या हो रहा था कि बॉडी में जो है उसका पूरा रप्चर हो रहा है, ग्रोथ हो रहा है, डेवलप हो रहा है। देन उसके बाद कोई अनदर mosquito जब ह्यूमन बॉडी में जो है ब्लड को सक करती है, उसको जब खून पीती है तो उस कंडीशन पे क्या होता है, वहाँ से जो मैच्योर मेल फीमेल गैमेट थे Plasmodium parasites के, वो उसके बॉडी में आ जाते हैं। उसके बाद से उसके अंदर भी बॉडी में जो है फिर बनता है, बनने के बाद से तो इस तरीके से ये पूरे बॉडी में पूरा जो है साइकिल चलता रहता है। इसीलिए इसको बोलते हैं वाइड स्प्रेड डिजीज़, यानी कि सबसे ज़्यादा फैलने वाला डिजीज़ बोला जाता है। I hope so आपको ये वीडियो समझ में आया हो कि किस तरीके से जो है malaria parasite जो है अपना पूरा पूरा साइकिल चलाती है। Thank you.